जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, भगवान शिव की आराधना के लिए सावन का महीना बहुत ही खास माना गया है। सावन के महीने में शिव भक्त भगवान शिव जी की पूजा अर्चना करते हैं, साथ ही वह व्रत भी रखते हैं। मान्यता है कि सावन के सोमवार के दिन अगर व्रत किया जाए तो शिव जी शीघ्र ही प्रसन्न होते हैं और अपने भक्त को मनचाहा वरदान भी देते हैं। अगर आप इस दिन व्रत रख रहे हैं तो ये जानना बेहद जरूरी है कि सावन सोमवार के दिन आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं। और अगर आप व्रत नहीं भी रख रहे हैं तब भी कुछ वर्जित चीज़ों को खाने से परहेज करना चाहिए। आपको बता दें कि सावन सोमवार का व्रत मीठा ही रखना चाहिए। इसके अलावा बहुत लोग सावन सोमवार के व्रत में एक समय यानी शाम की पूजा आरती के बाद मीठा भोजन लेते हैं। अगर आप भी एक टाइम मीठा भोजन करते हैं तो आप इस समय खीर, दही पूरी, दही पराठा, मीठी पूरी चीनी या गुड़ से बनी हुई या मीठा पराठा भी खा सकते हैं या आटे का हलवा भी खा सकते हैं। लेकिन वहीं बहुत से लोग सावन सोमवार व्रत के दिन फलाहार करते हैं, यानी वो नेक्स्ट मॉर्निंग में अन्न ग्रहण करते हैं। व्रत वाले दिन अनाज नहीं खाते हैं, सिर्फ फलाहारी व्रत ही करते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो लोग सावन के सोमवार का व्रत नहीं भी रख रहे हैं उन्हें इस दिन क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। तो आपको बता दें कि सावन के सोमवार के दिन मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन, अंडा, सिगरेट, तंबाकू, सुपारी, पान आदि चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन हरे पत्तेदार सब्जियों को खाने से भी बचना चाहिए, क्योंकि हरे पत्तेदार सब्जी में छोटे-छोटे कीड़े होते हैं और आज के दिन जीव हत्या करना महापाप माना जाता है। इसलिए आज के दिन हरे पत्तेदार सब्जियों को खाने से भी बचना चाहिए। इसके अलावा सावन के महीने में बैगन का सेवन भी वर्जित होता है। दोस्तों, सावन सोमवार का व्रत एक दिन पहले ही शुरू हो जाता है, यानी रविवार के दिन आपको शैम्पू करके नहा लेना चाहिए। आपको लहसुन, प्याज या किसी भी तरह के तामसिक भोजन का सेवन इस दिन नहीं करना चाहिए। आप रविवार के दिन रात में हल्का और सात्विक भोजन ही कीजिए।
दोस्तों, सबसे पहले आप सावन सोमवार व्रत की शुरुआत पूजा पाठ से ही करें। पूजा करने के बाद ही कुछ खाएं पिएं। उससे पहले हो सके तो जल भी ग्रहण ना करें। पूजा संपन्न करने के बाद आप जल, जूस, चाय, दूध या फल आदि का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, आज के दिन सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए। व्रत में अन्न का सेवन गलती से भी ना करें। व्रत रखने वाले लोगों को गेहूं, चावल, दालें, मटर, फली, मैदा, बेसन, सूजी, कॉर्नफ्लोर, आइसक्रीम, नमक, तेल, हींग, हल्दी, खटाई, मेथी दाना, गरम मसाला, धनिया पाउडर, नींबू और मूली आदि चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। और व्रत के दौरान रिफाइंड तेल, सोयाबीन ऑयल और सरसों के तेल में खाना नहीं पकाना चाहिए। दोस्तों, सावन सोमवार व्रत में आप सिर्फ देसी घी या फिर मूंगफली के तेल में खाना पकाएं, यही अच्छा रहेगा। और इस दिन व्रत रखने वाले कुट्टू, सिंघाड़े, सेंधा नमक, फल में सेब, केला, पपीता, अनार, आम आदि खा सकते हैं। और इसके अलावा ड्राई फ्रूट्स, दही, समा के चावल, साबूदाना, मावे का मीठा और सब्जी में आलू, कद्दू, लौकी, अरबी, कच्चा केला, खीरा, टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया खा सकते हैं। साथ ही आप चाय, दूध, कॉफ़ी और जूस भी पी सकते हैं। तो दोस्तों, आप सावन सोमवार व्रत के दिन खाने पीने की इन चीज़ों का ध्यान अवश्य रखें ताकि आपका व्रत खंडित ना हो। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में हर हर महादेव या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।